पिच चंकल महताई चराए बैजू क्वाला गोजिया जावए एक या चम्भात देख कुसाए कईया मेरी कोन दु हो है बैजू पात देख कुस आया जान जदीक करे प्रहार लाठी चार मरूंगा रोचे उसने लिया नियम बना लाठी चार मरूंगा रोचे एक दिन बैजू काया तुखा जे मुनि माला मुह में टाला बात अचानक या निया जाए आज इन नाठी नहीं है मारी की जैसे जाके नाठी उठाए मारण चाहा जोर लगा के ऐसे प्रकट होना हो जाए कहें कुस हूँ आमें भगता प्रकट हो जब सामने आया बैजू हर हर मीर बहाए कहा माफ तू करना स्वामी मूरक मैं तो समझना पाए कैसे मुह दिखना मू स्वामी बोला उठके गले लगाए बोले वैजू पहले तू है लोग के आने के वारे में कोई शुष्णा नहीं की गई है या कोई इंसरक्ता नहीं दिया गया है लेकिन जोर ही लोग यहां पर धर्षन करने के लिए आनग जाएंगे तो परती दिन चार घंटे हम लोग उनको दर्षन इलाव करेंगे छे से दस बजे तक एक घंटे में मैक्सिमाम 50 आदमी को क्योंकि शोसल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है तो उस लिहाज से 50 आदमी एक घंटे में दर्षन कर सकते हैं यहां तूजन की बात नहीं हुई है दर्सन की बात हुई है और इसमें ध्यान दखने की बात है आप लोगों को भी सब को जबरूप करना है कि जो ब्रिद हो बच्छोटे बच्चे हो प्रिग्रेंट महिलाये हो या बीमार लोग हो ओ लोग नव आए उनको आप लोगों की तर में कि इस तरह की बेवस्था भी की जा सकती है तो चुकि भीर को नियांत्रीत करने के लिए भविश में हो सकता है भीर बढ़े तो इसको नियांत्रीत करने के लिए हम लोग एक दो दिन में ऑनलाइन तीकट की बेवस्था करेंगे जिसके लिए सब सभी पबली को एक लिंक प्रखोप जैसे जैसे घरत जाएगा मंदिर पुर्णा उन्हीं भाति खुल जाएगी जैसे सब लोग आते थे मंदिर में कैसे पुजा की बहुत अच्छा लग रहा है बाबा का आशिरवाद है और बाबा जो सब का कोविन एंटी हर लेंगे आप लोग कैसे पुजा किए किधर से कुछे कि पसिंद्वार से ढूके हम लोग सिंग दरवाजा से ढूके हैं इधर से निका गनेश कुमार हुआ मेरा नाम सा महसूस करते हैं महसूस तो बहुत अच्छा भी हो रहा है लिए नहीं खुला है यह सिब जारखन के लिए खुला है आम लोग बाबा से मना रहे हैं कि जद से जल सारे यात्री भी खुल दिया जाए जाए जारखन में का सिब दियते लोकल हो उसके बाद सिग्रा दे सिग्र सारे यात्रीकले मंदिर खुला जाए कोरोना की समामती हो चुकी है वहां बद्राख किर पास से यहां कोई दिक्कत नहीं है मंदिर खुल दिया जाए